नमस्कर दोस्तों सौगत यह आपका फार्मा रोक्स के यूटूब एजुकिस्ने चैनल में तो आज की वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्राब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि सरीर में काफी ज़्यादा पस बन रही है तो यहाँ पे जो हम तीन अलग-अलग वीडियो में देख रहे है उस तरह से यहाँ पे आप देखो तो पैर में काफी ज़्यादा पस फार्मेसन हुआ है उसी तरह से यहाँ पे पीठ पे पस काफी ज़्यादा बन चुकी है और यह जो है वो पस को निकाल रहे है तो ऐसे health problem जिसके अंदर पस बनती है जिसे की टाकों में infection होना और पस या टाके पकने की समस्या हो रहे हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह जो stitches ले रहे हैं और फिर वहाँ पर आगे जाके जो है वो पस formation होता है टाके पक गए है ऐसा हम simple language में कहते हैं फिर एक all health problem हम देखे तो सरीर में किसी भी जगा काफी ज़दा जो है वो पस बन रहा है फिर तीसरा health problem हम देखे तो गाव जो होता है वहाँ से पानी आता तो यहाँ पर जो आप यह peak में देख रहे हैं इस तरह से यह पानी आता है फिर जो अथा हम problem देखे तो आख से discharge आना कि जो आखों में infection होता है वहाँ पस बनती है और उसके करन वहाँ से भी discharge इस तरह से बाहर आने लगता है फिर जो जखाम होता है गाव होता है वो सड़ना सुरू हो जाता है तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं यह पीक के अंदर तो सड़न होने लगती है वहाँ पे फिर पस बनना सुरू हो जाता है यह जो इयर में infection हुआ है उसके करन यह कान में से आप देख रहे हैं यह जो पस है वो बाहर आ रहा है फिर यहाँ पे भी पस जो है वो चिपका हुआ आप देख सकते हैं फिर चोट लगना वहाँ पे गाव हो जाना नूकली जिससे जखाम होना तो यह जो सब भी health problem से वो indicate करते है कि पस formation हो रही है सरेर में काफी ज़्यदा जो है वो पस बन रही है और उसके करन काफी ज़्यदा दिक्कती आती है और उसको ठीक करना जो है वो काफी ज़्यदा जरूरी बन जते है वरना क्या होता है कि आसपास के दूसरे जो organs होते है आसपास की जो दूसरे area होते है वहाँ पे भी यह problem create कर सकती तो पस क्या है सबसे पहले वो समझते है तो पस एक ठीक fluid है जो खास कर yellow is color का होता है और जब सरीर में किसी भी जगा पे कोई infection होता है तो वहाँ पे यह pass formation जो होती है तो यह peak में आप अच्छे से समझ पाओगे तो यह आप देख रहे है एक infected area है तो यह वाला जो है skin के उपरी हिस्सा है और यह वाला जो skin के अंदर का हिस्सा है तो skin के अंदर क्या हो रहा है कि यह जो bacteria है वो grow कर रहे है अपनी और वो bacteria को kill करने के लिए white blood cell आ रहे है तो जो WBC और white blood cell है और जो bacteria है वो सभी के बीच में क्या होता है एक fighting जैसा होता है मलब कि जो हमारे WBC है वो bacteria को destroy करने के लिए वहाँ पर जमा होते है और वहाँ के जो cell होते है skin के वो भी inval होते है यह process के अंदर तो उसी के करन यह तीनों के combination से वहाँ पर पस बनता है जैसे कि वहाँ पर white blood cell होते है dead tissue cell होते है living organism और dead microorganism वहाँ पर present होती है तो जैसे मैं आप यह समझा है कि जो fighting होती है bacteria और WBC के बीच में उसके करन जो content वहाँ पर तयार होता है कि जहाँ पर जो WBC है वो भी उसमें रहेंगे जहाँ पर यह fighting हो रही है वो area के जो cell है वो भी damage होते है तो वो भी इसके अंदर present होते है और जो bacteria है वो भी यह pulse के अंदर present होते है कुछ जीवित bacteria भी होते है और कुछ मुरूत bacteria भी उसके अंदर present होते है तो ऐसे ही आपको बहुत सरे बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उपचार के बारे में सिखना अच्छ लगता है तो अब हमारी book भी available है कि जैसे हम video में सिखते है ऐसे ही detail में book के अंदर भी आपको अलग-अलग chapters मिल जाएगे कि यहाँ पर जो आप देख रहे हैं जो हमारी book है decision readment उसको purchase करके भी आप उसमें से study कर सकते हैं तो पूरी color book भी available है वो भी काफी affordable price में है तो ये दिये गए number पे WhatsApp करके आप ये book को order कर सकते हैं तो आगे समझते हैं पस्ट के जो symptoms तो जहाँ पर पस्ट बनती है वहाँ पे जो person है उसको काफी ज़्यादा जो है वो pain होता है और वहाँ पे सूजना जाती है फिर हम देखे तो पस्ट जो हमारे organs होते हैं जैसे के kidney के अंदर भी ये पस्ट जो हो बन सकती है बाहरी हिस्सों में भी पस्ट बन सकती है फिर discharge आ सकता है कान में से discharge आना pelvic inflammatory disease में भी पस्ट बनती है especially महिलाओ के अंदर fever and body pain हो सकता है अगर आपके सरीर में पस्ट काफी ज़्यादा बन रही है तो तो अब बात करते हैं diagnosis का तो एक physical examination होता है जो doctor होते है वो अच्छे से check करते है फिर जरूत पढ़ने पर blood test किया जता है infection कोई पता लगाने के लिए अब समझते हैं treatment के options तो जब पस्ट बनती है तो उसके लिए options अलगर रहते हैं हमारे पास जैसे की एक option है हमारे पास वो है कि आप जो है वो oral antibiotic prescribed कर सकते हैं कि जो patients होते हैं वो oral antibiotics लेते है antibiotic की gel वहाँ पर लगा सकते है cream साते हैं, injection साते हैं और उसके powder test because especially यहाँ पे bacterial infections ज्यादा involved होते है पस formation के लिए तो antibiotics के option रहते हैं सबसे पहला option है क्लिंडामाइसिन का कि यह काफी effective and powerful antibiotic पस को सुखाने के लिए यूज की जाती है दोस रहता है खासकर 150 से लेकर 300 mg दिन में 3 या 4 बर ले सकते हैं खासकर lower dose से treatment शुरू की जाती है फिर जहाँ पे वो problem हुई है आप tablet तो ले रहा है पेसंट बट साथ में उसको ये gel भी prescribe की जा सकते हैं कि जिसके अंदर clindamycin and nicotinamide की ये gel है तो वो affected area पे लगाने का ये option रहता है तिसरा option हम देखे तो clindamycin का injection भी आता है और उसका जो हम dose देखे तो 600 से 900 mg जितना रहता है IV या फिर intramuscular हर 8 गंटे पे ये dose जो है वो patient जो है वो receive करते हैं injection में कुछ storage condition ध्यान में रखनी है कि जब ये injection आपके पास होता है तो 2 से 8 degree Celsius के temperature पे उसको अच्छे से store करना होता है सिद्डिल्याच की drug होने के कारण proper medical supervision में ही उसको use किया जता है prescription के साथ ही चौता है co trimoxazole की जो tablet साथी है उसका है कि जिसका dose रहता है खास कर एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार कि जिसके अंदर trimethoprimand selfa mythosazole रहता है और ये उसका एक famous ब्रांड है saptran करके जो हम यहाँ पे देख रहे है पाचवा option है वो है antibiotic का dusting powder की neomycin का अब देख सकते हैं powder है नियोस्पूरिन ब्रांड है उसका फिर साथ में दूसरा एक ब्रांड देखो तो वो है नीबा सल्फ करके है एबट की formulation है ये GSK का नियोस्पूरिन हो गया और Pfizer का ये नीबा सल्फ करके जो प्राड़क है जो Pfizer और Abbott दोनों बनाती है तो याप फिर से में आपको reminder देना चाहूंगा कि जो क्लिनिक चलाने के लिए प्रैक्टिस करने के लिए अगर आपको बूक चाहिए तो decision treatment जो बूक है वो ready है कि जो एलोपितिक प्रैक्टिस के लिए हिंदी में पूरा सीख सकते हैं हमारी बूक में से तो ये बूक अब ready है multi-colored printed book है कि जिसके सभी pages colored है तो ये बूक को आप जरूर से order कर सकते हैं order करने के लिए ये दिये गए नंबर पे WhatsApp कर सकते हैं treatment के आगे कुछ options देखे तो वो है neomycin का जो powder रहता है वैसे उसका ointment भी आता है वो भी affected area पे दिन में दो या तीन बार लगाया जा सकता है povidon iodine का powder रहता है वो भी एक antibacterial antiseptic effect देता है कि जिससे जो pus formation हो रही है जो गाव हुआ है वो दिरी-दिरे सूखने लगता है और problem ठीक होने लगता है इवन जो टाके लिए जाते है especially pregnancy के बाद भी जहाँ पे जो टाके लिए गए होते है वहाँ पे भी यह powder दिया जाता है लगाने के लिए नियोस्पुरिन भी दिया जाता है आठवा option हम देखे तो इसी की cream भी available है ointment के form में अब कुछ एंटिबाइडिक टाबलेट में देखे तो टैकसीम जो टाबलेट है टैकसीमों सीवी 200 के जिसका दोस रेता है एक टाबलेट दिन में दो बार या फिर तीन बार लिए जा सकती है और हर एक टाबलेट के बीच में at least 8 गंटे का time interval होना जरूरी है next doxycycline का एक option रेता है कि जिसके एक capsule दिन में एक बार या फिर दो बार ऐसा dose रेता है उसका azithromycin अगर 500 mg का है तो एक टाबलेट दिन में एक ही बार सिर्फ तीन दिन का ये course रेता है उसका फिर klevum 625 एक टाबलेट दिन में एक या फिर दिन में दो बार ली जा सकती है फिर उसी content का कि amoxicillin and potassium kleulinate का अगर किसी को टाबलेट से ठीक नहीं हो रहा है पस formation तो उसके लिए ये injection का भी option बनता है फिर c-furexm का ये injection देख रहे हम सूफा से आप करके कि जिसका dose खास कर रहता है 0.75 से 1.5 gram intra muscular या फिर intra venous लगया जाता है हर 8 गंटे पर फिर nor metrosil plus करके जो आप टाबलेट देख रहे हैं कि जिसके अंदर ornidazol and ofloxacin है तो उसका dose रहता है एक टाबलेट दिन में एक या फिर दो बार फिर monosaf sb जो injection रहता है वो भी एक काफी famous है कि जो ven में लगा जाता है muscles में भी लगा जाता है पर ven में जब लगा जाता है तो उसको dilute किया जाता है कि जिसके अंदर sept reaction and sulbectum रहता है फिर cferoxym oxytil जो farsep tablet है एक टाबलेट दिन में एक या दो बार उसका डूज रहेगा फिर linkum sing कि जिसके अंदर linkum iacin रहता है ये पिर काफी powerful antibiotic है कि सभी antibiotic try कर ले फिर भी पस नहीं सूख रहा है problem solve नहीं हो रहा है तो ये जो एक option रहता है और 19th option हम देखे तो वो है levofloxacens के tablet का फिर अगर आख में ये problem होती तो इसके लिए eye drops है moxifloxacens के कि एक drop दिन में दो बार patient डाल सकता है फिर getty floxacens के भी eye drops का option रहता है कि एक या दो drop हर दो तिन गंटे पे eyes में डालने होते है फिर ear में होता है ear infection जो है वावे पस हो रहे तो ciprofloxacens के eye and ear drops आते है कि एक या दो drop हर दो तिन गंटे पे डालने होते है और एक आखरी option है linear solid का lean 600 करके यहाँ पे हम जो tablets देख रहे है फिर कुछ homeopathic and herbals में भी option है जैसे कि sulfur gel आती है antibacterial वो भी लगाई जा सकती है SBL के ये tablets आते हैं कि जो दो tablet दिन में दो बार जो वो patient ले सकते है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो ये वाला वीडियो देखके भी आप काफी अच्छी information ले सकते है So good luck and all the best